हेलो एवरीवन वेल्कम तो दे चैनल तो चलिए दोस्तों आज के इस लेक्चर के जरीए शुरू करते हैं विजन आएस साइंस एंड टेक्नोजी के मेंस के करेंट अफैस यह मेंस 365 है और जो भी इस बार मेंस लिग रहे हैं PCS का या UPSC का उनके लिए इंपॉर्डेंट हो सकत हैं तो साइंस एंड टेक्नोजी में देखिए जो पहला टॉपिक है वह है इमर्जिंग टेक्नोजिस में आज हम टोटल तीन टॉपिक को कवर करने की कोशिश करेंगे नेशनल स्टेडिजी ऑन ब्लॉक्चेन और कॉन्टम टेक्नोजी इनको कवर करते हैं लेकिन उससे पहल इनको मारा नेशनल स्ट्रेडजी ओन ब्लॉक्चेन समझते हैं यह नेशनल स्ट्रेडिजी ऑन ब्लॉक्चेन न Yupanot Network with और फिरे में इनकोफिक की आप लेक्ट्रोनिक्स इन्फॉमेशन क्यों आब समझे लेते हैं डेख लिजै यहां समझ लिजे ब्लॉक्चेन कुछ नहीं होता दोस्तों ब्लॉक्चेन लिस्ट होता है रिकॉर्ट का जो भी ट्रांजेक्शन आप वगरा करते हो ना ओनलाइन में जैसे की लेजर हो गया डैट कीप्स ग्रोइंग जैसे जैसे इसमें और एंट्रीज एड होते रहेंगे तो समझ में आगे ब्लॉक्चेन का है ब्लॉक्चेन कुछ नहीं है रिकॉर्ड होता है लिस्ट होता है लिस्ट होता है ट्रांजेक्शन का जो भी आप करते हो ठीक है वुच इस डिस्टिबूटेड और जो ब्लॉक्चे भी इन टांजेक्शन करती क्या उसको एक जिगा पर इकठा करके रखती है लेकिन ब्लोग चेन में ऐसा नहीं होता ब्लोग चेन में जो भी ट्रांजेक्शन होते हैं वो मल्टीपल कंप्यूटर कह लिजिए नेटबग कह लिजिए उन पे अवेलबल रहता है ठीक है सिंग इस the minutes seconds तो जो भी आप transaction करते रहते हो वो सिंक होता रहता है मिनेट्स और transaction के साथ अलग-अलग different different क्या multiple computers पर या network पर जो data है वो इकठा होता होता रहता है adjustable transparent तो blockchain जो है इसको आप adjustable कर सकते हो देख लिजे records stored in the database may be made visible to relevant stakeholders तो अगर आप जो data blockchain पे available है आप चाहते हो कि यह relevant stakeholders को देखे तो बिना without risk of alteration तो वो भी आप कर सकते हो देखिए जो भी एक बार data आगया blockchain पे वो थर्ड पार्टी देख लेगा उस data को लेकिन उस data इसे transparency बनी रहेगी समझें समझें highly secure है जो blockchain बहुत ज्यादा secure इसको मैंने बता रखा है न कोई ज्यादा थोड़ फोड़ नहीं सकता malicious actor जैसे कि hacker हो गया कि no longer just attack one computer and change any records मैंने बता दिया इनको जो blockchain पे रिकोर्ड से उनको बदलना ना मुंकी नहीं लग बग तो यह बहुत फाइदा है and immutable the mathematical algorithm makes it impossible to change delete any data once recorded and accepted तो एक बार अगर data blockchain पे record हो जाता है accept हो जाता है तो उसके मैं बता चुका हूँ एक distributed या decentralized legit technology होती है ठीक है तो आप यह जो technology यह अमलगी मेशन है various technologies का मतलब बहुत सारी technologies को मिला कर यह technology बनी है बहुत सारी technology कौन कौन सी ठीक है सच as distributed system cryptographic बहुत सारी technology को मिला कर क्या बना है यह blockchain technology बनी है data और जो transaction store करे जाते हैं इन पे blocks पे वह बहुत ज़्यादा secure होते हैं tempering के इनने कोई temper नहीं कर सकता ठीक है using cryptographic algorithm and are validated and verified through the consensus और जो भी data अगरा होता है blockchain पे वो consensus के ठीक है उसके through validate करा जाता है और verify करा जाता है मैंने बताना एक बार आप जो भी data create कर दोगे वो consensus के through क्या होगा validate करा जाएगा और verify करे जाएगा फिर उसको कोई भी modify नहीं कर पाएगा consensus protocols भी का जाता है इसको across nodes of the blockchain network तो यह overview देख लिए आपने फायता देख लिए अब देख लिए यहाँ पे वह picture बना रख किया कि कैसे blockchain work करता है तो वहीं मैं बता रखाहूं बहुत सारे नेट्वोक जो है मिल जाते हैं ठीक है तो उन्हीं के जरीए क्या बनता है बहुत सारे network बहुत सारे data कट्था हो जाता है उसके जरी क्लाइंट इनिशेट जा ट्रांजेक्शन क्लाइं ने किसी ने चैनल सब्सक्राइं करा फिर फेर ये नेट्वक पर जाएंगा इसके बाइभकी होगा उसका लिडेस्टा ब्लोकचेंंगा फाइधा क्या है सिंग ब्लॉट हें लिडिख यंक के बहूँ अरो पहलत रिदा दिया आ मेकनिजम है blockchain technology provides efficient distributed ledger storage mechanism तो मैंने बता दिया ना इसमें जो डाटा है हार किसी के पास available होगा इसके लबाँ यह transparency लेकर आता है और efficiency लेकर आता है इनकी इस करता है processing speed को और reduce करता है cost को भी ठीक है यह फायदा है fraud prevention इस पर fraud करना बहुत मुश्किल होता है it is extremely difficult to get access to it and if so any piece of information can be easily recovered ठीक है applicability in diverse domain blockchain का जो application है वो अलग-अलग domain है में है जैसे कि आप blockchain का इस्तमाल education में कर सकते हो governance में finance में banking healthcare logistics cybersecurity media media legal power बहुत सारे sectors में भी blockchain technology का इस्तमाल आजकर होता भी है example of potential application देख लिए कौन कौन से एक्जांपल है जहां पर blockchain का इस्तमाल हो रहा है पहला है e-governance में e-governance में कैसे इस्तमाल कर सकते हो blockchain not only makes the underlying system more efficient but also brings trust transparency लेके आता है accountability लेके आता है this includes property record management आप जो भी property record management है उसको blockchain के जरिए कर सकते हो ठीक है digital birth बना सकते हो death and education certificate management कर सकते हो for example UAE जो country है through smart Dubai initiative aims to become the first city fully powered by blockchain तो UAE जो देश है इसका बहुत अच्छा aim है दोस्तों यह fully powered blockchain city बनना चाहते हैं दोस्तों काफी अच्छी बात है और कहां का potential है इसका banking में देख लीजे blockchain के help in avoiding risk of payment losses आपको पता है बहुत सारे भी जाप payment करते होगे online वगरा उनका losses हो जाता है फ्रॉड हो जाता है बहुत जादा लेकिन अगर आप blockchain technology का इस्तेमाल करते हो तो मैं पता तो पहली बात तो सारा का सारा डाटा जो है वेलिडेट होगा फिर सबके पास information पहुच जाएगी तो इसमें जो फ्रॉड करना वो काफी मुश्किल हो जाएगा ठीक है रिडू करता है cross border transaction fees incorporate करता है payments and remittances को अगला जागा है वह supply chain में मदद करता है देख लीजे blockchain can create temper proof record to check the real time information about product journey from place to high origin to destination place improving the reliability of efficiency of the supply chain तो आपको पता चीज़ आएगा यह transaction कहां से कहा हुआ है तो supply chain में मदद करता है health care में मदद करता है by establishing a secure chain of network blockchain can help in handling the patient record अभी देखे ना अभी जब आप doctor से मिलने जाते होंगे तो आपका जो record है जो इतनी सारी पर्ची आपके पास इखठा हो जाती होंगी आपको खुद नहीं पता होता कि वह डॉक्टर ने कौन सी पर्ची बनाई है क्या दवाई लिखी थी कुछ नहीं लेकिन सपोस माल लीजे ना हेल्थ केर में जो डॉक्टर है वह आपका सारा का सारा डाट जो है ब्लॉक्चेंट पर लिख रहा है तो ब्लॉक्चेंट के जरीव क्या वह पूरा का पूरा record बना रहेगा आपका कि इसको पहले बिमारी कौन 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 सी दवाई दी गई फिर कौन से डॉक्टर ने हिलाज करा तो काफी अच्छी मदद मिलेगी ब्लॉक्चेंट का अगर हम इस्तमाल करते हैं घल्थ केर में और काफी जगा इस्तमाल हो रहा एक्शुली ठीक है billing में मदद करेगी, public health monitoring में मदद करेगी, e-courts में भी मदद कर सकता है ब्लॉक्चेंट देख लिजए data from multiple entities जैसे की police, judiciary, legal department देखिए अगर किसी बंदे पे भी case चलता है तो police के पास कुछ और data होता है, judiciary के पास कुछ और data होता है, legal department के पास कुछ और data होता है लेकिन अगर हम ब्लॉक्चेंट का इस्तमाल करें तो सारा का सारा data जो integrate हो जाएगा, validate हो जाएगा, verify कर सकते हो उसके इसाब से उसके उपर क्या case बनेगा, क्या case नहीं बनेगा, अच्छे से चला सकते हो दोस्तों, national blockchain framework भारत ने तयार करा है, national blockchain framework तयार करा है और इसके तहत हम लोगों ने भारत ने strategy और outcome तया करे हैं अगले 5 सालों के लिए कि हम blockchain में क्या-क्या strategy अपनाएंगे और क्या-क्या हम लोग target चीफ करेंगे, देख लिजे, पहली बात तो हम लोगों ने national blockchain framework बनाया क्यों है, इसकी need क्या पर गई, तो बहुत सारी report जो है, predict कर रहे हैं कि 2030 तक जो blockchain है इसको इस्तमाल करा जाएगा foundational technology के इस्तमाल तौर पर, ठीक है, foundational technology के तौर पर इस्तमाल करा जाएगा for 30% of global customer base, समझेंगे जितने भी global customer base हैं, उसमें 30% जो है, blockchain technology का इस्तमाल होगा, तो इस वज़े से हम लोगों ने ये national blockchain framework बनाया था कि हम लोग भी इसमें आगे बढ़ सके है, plan क्या है, देख लिजे, ministry of information technology has initiated a project on design and development of the national blockchain technology framework, तो इसको लेकर, ministry of information technology ने already project को है, design कर रखा है, development कर रखा है कि कैसे हम national blockchain framework को आगे बढ़ाएंगे, for creation of shared blockchain infrastructure and offering blockchain as services, समझेंगे जिसको short में बास कहा जाता है, इस framework comprises following components of the multi-prong strategy, तो ये जो framework बनाया है, अभी ministry of information technology ने, इसमें कौन-कौन से components है, उनको देख लिजे, कौन-कौन से components है, पहला component है, geographically distributed nodes, मतलब ये है, कि जो blockchain है, इसका हम जो इस्तमाल है, अलग अलग जगा पे करेंगे, देखिए, ठीक है, तो कहने का मतलब है, rural में भ education, तो अलग-अलग domain में बिजए से कि health care में भी इस्तमाल करेंगे, लोग agriculture में भी इस्तमाल करें, education में भी finance में, तो जो गरिफिकली distribute कर रखे है, हमने notes को, समझेग ने, समझे, इसके अलगा दूसरा component है, to design and develop an indigenous blockchain platform, तो हम दोस्तों इस framework के जरिए भारत में, खुद का indigenous blockchain platform भी develop करना चाहते हैं, देख लिजे, incorporating identified best practices and advanced technology feature, ठीक है, तो आपने obviously incorporate करेंगे best practices को, advanced technologies को, ताकि हम खुद का blockchain platform भी develop कर सके हैं, इसी framework के जरिए integrate करना चाहते हैं, with important national level services, जैसे कि पर्मान, डिजी लोकर, इनके साथ दो, तो blockchain को क्या करना चाहते हैं, integrate करना चाहते हैं, awareness creation भ अधर awareness फैलाएंगे, पहली बात, तुम लोगों को, government department में, judiciary में, law enforcement agency में, इनमें awareness फैलाने की जरू होते हैं, कि आप लोग जो है, blockchain technology का, इस्तमाल करो, policies और regulation भी करेंगे, इस framework के तहत, the existing regulation and policy would be updated, जो भी अभी existing policies है, blockchain को लेकर, उनको update करा जाएगा, ठीक है, as needed as nbf evolves and more experience is gained during the implementation, adoption incentives भी दे जाएंगे, अभी framework जो बनाया गया ना, उसमें बोला गया कि अगर जो बंदा, blockchain technology को अपनाता है, तो उसको हम incentives भी देंगे, देख लिजे, central and state government shall formulate their respective scheme, तो बोला गया कि भाई, जो central government है, state government को है, उनको scheme बनानी चाहिए, और guidelines भी बतानी चाहिए, कि जो भी बंदा, blockchain का इस्तमाल करता है, government department वगयरा, उसको हम क्या करेंगे, दोस्तों, incentives भी देंगे, देख लिजे, detailing, out, fiscal and non-fiscal incentives जो भी दिये जाएंगे, इसके लावा, human resource development भी करा जाएगा, framework के ता है, देखी ना, भाई, आप blockchain technology का इस्तमाल करेंगे, तो blockchain technology को जो इस्तमाल करेंगे, इसके वाज़े से होगा, human resource development होगा, नहीं नहीं लोग चीज़े सीखेंगे, समझेंगे, तो future में skills प्राइम प्रोग्राम चला रहेंगे, जिसके जरिए, skilling करी जाएगी, अब skilling करी जाएगी, इसके अलाबा, multi institutional approach भी अपनाई जाएगी, इस framework के जरिए, क्या है multi institutional approach बसे तो आपको पता हिए है कि different different institutions को involve करेंगे, start-ups को, industries को, academic research को, ठीक है, further blockchain advisory council और steering committee शल भी constitute to provide overall guidance, तो ये भी establish करी जाएगी, blockchain advisory council को, और steering committee को, ताकि ये proper तरीके से guidance प्रोवाइड कर सकें, blockchain technology को लेकर, ठीक है, आई हो, आपको इतना clear हुआ होगा, यह देख लिजिए objective vision के है, national strategy blockchain, यह जो strategy बना रखेंगे, framework बना रखा है, इसके objective क्या, objective तो भाई, simple से होंगे, आप लोग भी खुछ सोच सकते हो, क्या, create करना, trusted digital platform को, through shared blockchain infrastructure, promote करना, research and development को, ठीक है, capacity को, skill करना, और innovation करना, technology and application development करना, make करना, India को, एक global leader, किस चीज में, blockchain technology में, facilitate करना, state of the art, transparent, secure, trusted, digital service, या, obviously, simple से objective है, किसी भी technology का भाई, objective यही होते है, सारे कि सारे, ठीक है, फाय देख, अधर prominent effort, देख लिए, कौन कों से लिए, यह important, वैसे तो देख लिए, मैं, रीड करता हूं, center of excellence in blockchain technology, बना गया, establish करा गया, किसके दोरा, NIC के दोरा, और किसके साथ association करी, इसने, नेशनल इंफॉर्मेटिंग सेंटर, सर्विसेस के साथ करके, इसके लावार, नीती आयोग, in collaboration with गुजरात, नर्मदा, वैली, fertilizer and chemical limited, has developed a blockchain based system for fertilizer subsidy, सोचे, fertilizer subsidy के लिए भी इनोंने, blockchain based system developed करा है, यहाँ पे, blockchain को adopt करने को लेकर, कुछ challenges भी है, challenges देख लिए, पहला है, transaction speed still remains low, अ यह, blockchain के लिए, lack of regulation in the network, इसके लावा, high energy consumption, energy का बहुँ ज्यादा, consumption होता है, high criminalization potential, criminalization का इसका बहुँ ज्यादा, potential है, questions on the performance with larger scale, इसके लावा, public perception remains skeptical, तो यह सारे सारे challenges है, related information देख लिजे, प्रिसीडिव प्रिसीपल, यह प्रिसीडिव प्रिसीपल क्या है, इसको समझते हैं, देखे, प्रिसीडिव प्रिसीपल बोला जाता है, यह, एक्चुली बहुँ बता रहता हूं, यह, world economic forum ने बोला था, कि भाई, जब भी आप blockchain, मतलब, develop करो, क्या करो, blockchain को जब भी develop करो, तो उन blockchain को develop करते समय ना, कुछ principles हैं, उनको आपको ध्यान में रखना है, है ना, फिर से बोलता हूं, world economic forum ने इस प्रिसीडिव प्रिसीपल के जरिये बोला था, कि जब भी आप blockchain को develop करो, तो उस blockchain को develop करते समय, कुछ principles का धामेशा ध्यान रखो, और तभी blockchain डवलप करो, तो तो कौन-कौन से principle ध्यान में रखना है, पहला कि transparency और accessibility बनी रहा है, यानि right to information बनी रहा है, यह इसका खातमाना हो जाए, blockchain की वज़े से, इसके लवा privacy and security का जो right है, वो भी शिक्योर है, accountability, governance यानि right to recourse, इसके लवा agency and integrity, तो यह सब कुछ बरकार आ रहा है, तो इसके साब से blockchain technology develop कीजिए, अगला topic है, वो है non-fungible tokens, non-fungible tokens क्या है, इसके बारे में समझते हैं, पहले यह समझ लेते हैं, दोस्तों कि यह non-fungible tokens news में क्यों आ गया, देखिए, according to a recent report, India has the third most non-fungible token companies headquarter in the world, तो अभी report आई है, और इसमें बतायागा कि भारत जो है, third, जो है, सबसे ज़्यादा भारत के पास non-fungible token companies हैं, जो कि वर्ड में है, पहले नमबर पे सबसे ज़्यादा किसके पास है, USA के पास, और Singapore के पास, आप समझ लेते हैं, यह non-fungible tokens होता क्या है, देखिए, आसान बासा में समझाता हूं, कोई भी ऐसी चीज, जिसको आप, मतलब जो भी आ इस्तमाल करा, आपने वहाँ पे एक logo डवलप करा, आप बताओ, जो computer पे logo डवलप करा, क्या आप उसे हां से चूँ सकते हो, नहीं चूँ सकते भी है, ठीक है, जैसे कि, एक और example, जैसे कि मैं यह video बना रहा हूं, यह video बना ली मैंने, यह video की value है, क्या है value है, आप देख र उसी को कहा जाता है, non-fungible token, तो देख लिजे, यहाँ पर वही लिखा है, non-fungible token और non-fungible token is a digital object, यह एक digital object होता है, जैसे कि, drawing हो गया, animation हो गया, piece of music, photo, यह कुछ भी हो सकता है, ठीक है, video with a certificate of authenticity created by blockchain technology, तो इसका आप blockchain technology का इस्तिमाल करके, मतलब, blockchain technology में आपको बता है, एक unique proof होता है, ownership का, देखे न, जैसे यह मैंने वीडियो बनाई, इसमें मेरी voice जुड़ी हुए, तो आप समझ सकते हो कि यह जो वीडियो है, इसकी ownership कि से जुड़ी हुई है, मेरे से जुड़ी हुई है, समझे कि ने समझे, तो इसको आप बेच मैं चाहूं, तो बेच भी स समझे कि ने समझे, the virtual object which is actually a computer file, तो एक देख लिजे, वह यह non fungible token क्या है, एक virtual object होता है, तो अगर मैंने यह वीडियो बनाई है, यह तो वैसे सस्ती वीडियो क्या, कुछ भी व्यूज नहीं है, लेकिन कहने का मतलब यह कोई भी आज कल बंदा जो virtual चीज बनाता है, उसक अच्छा example आज के time है, क्या cryptocurrency, cryptocurrency क्या है, कुछ नहीं है, यह virtual currency तो है, कुछ उसकी छू सकते हो, नहीं ना, लेकिन फिर भी आज उसकी खरीद और बेच हो रही है, तो cryptocurrency एक अच्छा example है, समझे कि समझे, tokenizing these assets allow them to bought, obviously अगर आप इन asset को tokenize कर देते हो, तो इनको खरीदा जा सक अगर आपके followers हैं, तो आपको पैसे मिलते हैं, आप भी एक tokenization बन चुके हो, NFT can also be used to represent people's identity, देख लिजे, obviously, जो NFT and non-fungible tokens, यानि आपका जो profile है, Instagram पा, वो किसलिए इस्तुमाल करा जा सकता है, represent करने के लिए, people's की identity को, property rights को, और more, ठीक है, सभी का, ना, समझे की समझे, तो importance का है, non-fungible tokens का, it seeks to resolve the problem of ownership, obviously, अब इसके जरिये, जो, कि ownership किसकी है, इस non-fungible token को लेकर, वो issue resolve हो जाता है, पहले से ही पता होता है, यह देखे, यह मैंने वीडियो बनाई है, तो आपको पता है, कि यह निरंकार ने वीडियो बनाई है, तो आपको पता है, कि तो मेरी ownership इ बोलते हैं, एक-एक शब्द, आना, रोनालडो ने आपको पता है, कुछ समय पहले बस पैपसी बोटल हटा दी थी, जिसकी वैसे करोड़ो का नुफसान होगे था, कंपनी को, तो कहने का मतलब बेची भी जा सकती ही, कोई शब्द जो है, मतलब विराड को लिया, कोई भी एक-एक शब्द बोलने के लिए, अपना, मतलब कुछ भी दिखाने के लिए, टी-शिट भी पहनते हैं, किसी जब क्रिकट खेलते हैं, तो उस टार पे जो लोगों बना होता है, उनकी टी-शिट पे, तो उसकी भी बहुत सारी वैलियू है, तो monetization करा जा सकता है, देख लि to the blockchain and have NFT to authenticate their works and ensure no fakes exist in the future, इसके अलावा, protecting intellectual property rights of artation, तो obviously आपको पता है, non-fungible token के जरिए, जो intellectual property rights हैं, उसके लिए भारत में कानून भी बने हैं, उनको लेकर भी protection मिलती है, who can use NFT to verify their original work, तो conclusion में हम कह सकते हैं, कि non-fungible token marketplace is exploding, आपको पता है, भारत में भी non-fungible token market, जो है, यह बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, लोग बहुत सारा content create कर रहे हैं, YouTube पे, Facebook पे, Instagram पे, ठीक है, surprisingly large amounts are being paid for the NFT work, तो obviously इसके लिए बहुत ज़्यादा पैसा पे करा जाता है, जिसके ज़्यादा follower होंगे, इसको ज़्यादा पैसा मिलता है, these prices together with the uncertainty of few technologies, raise potential legal liability issues of arts, creators, buyers and marketplace, तो देखिये, जब कोई भी market बड़ी बनती है, जैसे कि non-fungible token की market इतनी बड़ी बन रही है, तो इसको लेकर बहुत ज़्यादे issues भी है, जैसे कि legal liability issues आ रहे हैं, ठीक है, art creators के लिए, इसके लावा buyers, marketplace, इसको लेकर बहुत ज़्यादा issues आ रहे हैं, तो इसको regulate करने की ज़रूरत है, there is a need for government to lay down framework to regulate cryptocurrencies and other digital currency, obviously भारत में भी देखिये, क्रिप्टो करनसी को लेकर कानून बनाने को लेकर चल दिये बात, तो यह सारे को लेकर regulate करना बहुत जरूरी है, to avail its advantage which in the future would be profound, obviously देखिये न, non-fungible token है, इनके advantage तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर आप इनको regulate नहीं करोगे, policy नहीं लाओगे, तो आप advantage वो नहीं उठा सकते, ठीक है, यहाँ पर लिखे हुए issues क्या है, non-fungible token के साथ, पहला है threat of money laundering, obviously आप देखिये न, कुछ content create करते हो, इसको बेच दो future किसी और country में, तो इससे क्या होगा, जो भी पैसा आएगा, आप money laundering के तौर पर इस्तिमार कर सकते हो, no legal protection avail to customers in the event of fraud, obviously कोई legal, आप action नहीं ले सकते, अगर कुछ भी fraud हुआ है, क्योंकि देखे न, भारत में कुछ policy नहीं है, legal rules नहीं है, इसको लेकर, तो मैंने बता जिया, legal rules और policy बनाने की ज़िए था है, ताकि action लिया जासा कि proper, unclear tax implication related to buying of NFT with the cryptocurrencies, obviously, tax नहीं मिलता सरकार को, क्योंकि rules, regulation नहीं है, not eco-friendly, each NFT transaction on the e-trum network consumes the equivalent of the daily energy is used by two term American households, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा energy consume होती है, अगला topic है, वो है quantum technology, quantum technology क्या है, इसको समझते है, देखे, quantum technology क्या है, तो quantum technology दोस्तों, physics और engineering की एक emerging field है, है ना, emerge होकर आ रहा है, समझे क्यों समझे, powered by the principle of defined quantum mechanism, आपको पता है quantum mechanism जो है, physics का ही एक sub field है, फिर से बता हम, quantum technology क्या है, यह emerging field है, और physics और किसकी, दोस्तों, engineering की, ठीक है, और यह explain करती है, nature and behavior of matter, फिर से बोलता हम, quantum technology क्या explain करती है, nature को और behavior of matter और energy का, on the atomic or subatomic level के उपर ठीक है, I hope आपको इतना clear हुआ होगा, तो I hope आपको दोस्तों समझ में आ गया होगा, quantum technology क्या है, फिर से बोलता हम, quantum technology के जरीए, यह quantum technology जो है, explain करती है, nature और behavior किसी का, matter का, energy का, on the atomic or subatomic level के उपर, अब देखिए, आपको अगर energy matter, इनका सब का nature पता चल गया है, क्या भाई देखे लिए, समझे कि नी समझे, आप शुरुवात में देखे ना, लोगों को पता ही नी था की, की, मिट्टी का कैसे कैसे इस्तमाल हो सकता है, है ना भाई, शुरुवात में नहीं पता था जब इनसान जब evolve हो रहेते, लेकिन दीरे-दीरे समझे कि मिट्टी का बहुत सा कि पहला है, पहला है क्वान्टम काम्पूटिंग में, क्वान्टम क्वान्टम क्वान्प्यूटिंग क्या हता है, क्उपित आजब एsm बेसिग उनिट आफ इनफॉमेशन इंप सब्ढहा रोने के लिए, ने तम्नानों के लिए रिए तैजन कि को भर ाने य करते बाई, ज बिचाई जा चुके हैं बिचाई क्या जा रही है और इनके जरीया communication स्टेबलिश करा जाता है समझें की समझें दोस्तों ठीक है तो communication में इसका इस्तमाल करा जा सकता है quantum stimulation में simulation में जैसे कि specifically designed quantum computer for the simulating materials और chemical reaction of the physical world ठीक है उसको समझने के लिए इसके लावा quantum sensing और methodology में भी आप इसका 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 इस्तमाल कर सकते हैं जैसे कि uses photons और electrons देख लिए जेफिर से बोलता हूं quantum sensing और methodology में क्या होता है इसमें photons और electrons का इस्तमाल होता है as highly sensitive sensors to measure of forces gravitation electrons fields और ठीक है तो इसमें quantum technology का इस्तमाल होता है क्या measure करने के लिए क्या measure करने के लिए दोस्तों इसमें measure करा जाता है forces किस चीज की gravitation की electric fields की इन सब को समझने के लिए दोस्तों ठीक है आप देख लेते हैं significance क्या है quantum technology देखिए significance मतलब फाइदा बहुत सारा है पहला है staying add of the disruption and achieving a beginners beginners as in the emerging field तो आपको पता है quantum technology है अगर हम इसमें महारत हांसिल कर लेते हैं तो देशों से आगे निकल सकते हैं preparing for tackling national security तो आपको पता है quantum जो है इसमें बहुत सारे देश आगे बढ़ रहे हैं quantum technology में तो अगर हम लोगों को भी आगे बढ़ना है और national security का जो रिस्क है उससे बचना है इसके लाब आप foster करेगा economic growth को obviously future में मैं बता चुका हूं quantum technology का हर जगा पे होगा communication सब जगा पे तो economic growth भी मदद कर सकता है देख लिजेए by developing market for quantum research and development obviously आप quantum की जो research and market है research और development करके market develop करोगे तो economic growth तो होगी होगी software development equipment, equipment manufacturing, driving societal progress and improving the overall quality of life इसमें भी मदद करेगा, encourage करेगा entrepreneurship को औ startup ecosystem development को, ठीक है, कौन-कौन से measure लिए गया है भारत सरकार के दोरा quantum industry को strengthen करने के लिए, तो भारत सरकार ने पहला कदम उठाया है, national mission on quantum technology और application, इसके तहत दोस्तों भारत ने total budget कितना लगाया है, 8000 करोड का budget भी लगाया है, quantum enabled science और technology जिसको क्योंट में का जाता है, ये भी initiative चलाए गया है, क्यों सिम क्या है, quantum computer simulator toolkit भी चलाए गया है, quantum frontier mission, ये सारे का सारा mission चलाएगा, इसके लाबा, setting up of dedicated labs और center भी बहुत सारे बनाया है, बार सरकार ने quantum technology को ले कर, यहाँ पर कुछ constraint भी है, quantum technology को ले कर, कौन-कौन से रुकावटें पहला है, loosely built research ecosystem, भारत में जो research system है, वो बहुत ली loosely तरीके से built है, with limited participation of private sector, तो भाई बिना private sector के participation के जरीए, आप technology में improvement नहीं कर सकते, तो भाई private sector का employment, बहुत सारे बहुत सारे भारत में जो लोग है, बहुत कम है, इस quantum technology में तो इनको improve करने के जरू होता है, unstructured research and absence of common platform, इसके लाबा, absence of indigenous development and critical quantum component, यह बहुत रुकावट है, industry academia gap बारत में बहुत ज़्यादा है, hindering translation of research into scalable application, other issues जैसे कि low patent application, lack of protocols for global governance, low international collaboration, यह भी बहुत बड़ा issue जुड़ा हुआ है, इसके अलाबा, inherent technological challenge, by technological challenge भी बहुत सारे है, पहला है, difficulty in achieving and maintaining the quantum superposition of entanglement, long enough to compete a task due to the decorrence, इसके लाबा challenge in the upscaling, the number of qubits on the processor chips, इसके लाबा need of speed, special infrastructure, तो यह सारे सारे challenge जुड़े हुए, तो आप way forward में क्या लिख सकते हो, भाई, अगर आपको challenges पता है, तो way forward automatically वही बन जाएंगे, हम लोगों को create करना है, dedicated quantum community को, establish करना है, dedicated center for research, इसके लाबा सेट करना है, priorities to safeguard national security, इसके लाबा, effective coordination करवाना है, हम लोगों को, किस-किस के बीच में, central और state government के बीच में, focus करना है, focusing efforts on translating, translating research into real world, भाई, आप जो भी research करें, उसको, real world में भी translate करो, facilitate करो, international cooperation, by international cooperation करना बहुत जरूरी है, promote करना है, domestic manufacturing facilities, and units को, for development of the quantum computer, components, और revisit करना है, revisit and rework करना है, national policy, जैसे कि military doctors, ethical guidelines, इनको भी हम लोगो revisit करने की ज़रूरत है, तो दोस्तों, आज का यहीं lecture रोकते हैं, अगला topic है, quantum की distribution, इसको, अगले lecture में cover करेंगे, अगर आपको यह lecture पसंदा है, तो लाइक कीजिए, और चैनल को subscribe करना मत भूलिए, मिलते हैं,